नाम आपका क्या नाम है?
मैं वीरेंद्र तिवारी एडवोकेट।
आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं ये कहना चाहता हूँ, जो आपके चैनल के माध्यम से मैं ये बताना चाहता हूँ कि जो शंकराचार्य के द्वारा विरोध किया जा रहा है, वो विरोध मात्र राजनीतिक पार्टियों, विपक्षी पार्टियों के द्वारा उनको इंगित करके कराया जा रहा है। उनका अपना अंदर से कोई विरोध नहीं है। जहाँ तक देखा जाए उसमें से काफ़ी शंकराचार्य हमारे पक्ष में हैं और जो भी हो रहा है वो उनकी सहमति से हो रहा है। अगर उनसे एक बात पूछ लिया जाए कि क्या जब वो सोने के सिंहासन पर बैठकर चलते थे और भगवान राम टेंट में बैठे हुए थे, तो क्या उनके द्वारा कोई बलिदान राम जन्मभूमि के लिए किया गया है? narendra modi, Yogi, इन लोगों ने तो 1970 से अथक प्रयास करने के बाद में तब वो आज यहाँ पर हम लोगों को ला करके राम जन्मभूमि निर्माण की व्यवस्था बना सके हैं। अन्यथा आज तक कोई भी पक्ष, कोई भी पार्टी इसके बारे में कोई व्यवस्था नहीं किया है। केवल नेहरू से लेकर के आज तक सारे नेताओं ने केवल राजनीतिक रोटी इसको बना रखा था। उनके द्वारा सोमनाथ मंदिर तक का उद्घाटन नहीं किया गया, बुलाने के बाद भी नहीं किया गया था। कहीं भी कोई भी कार्यक्रम जो हिंदू से संबंधित रहता था वो कांग्रेस के किसी भी नेता के द्वारा नहीं किया गया है और वो हमेशा अलग ही रहे हैं। इसलिए मैं ये चाहता हूँ कि उनको सद्बुद्धि दे ईश्वर और वो हमारे यहाँ जो भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा हो रही है उस कार्यक्रम में सम्मिलित हों।
चलिए, आप क्या कह रहे हैं?
ये जैसा कि आप समाचार प, प, समाचार में सुन रहे हैं कि जन्मभूमि का जो निर्माण हो रहा है, वो जो स्थान जन्मभूमि का था उससे तीन किलोमीटर दूरी पर है। यह शब्द महाराष्ट्र से आ रहा है, ऐसी कोई बात नहीं है। हमने बाबरी मस्जिद देखा है, उसके बाद भगवान टेंट में थे वो भी स्थान हमने देखा है, और जहाँ मौजूदा है वहाँ भी मैं देख रहा हूँ और आगे भी देखेंगे। तो अगर उनको शंका हो, वो महाराष्ट्र में बैठे हुए हैं, मैं अयोध्या का रहने वाला हूँ और जो चीज़ मैं देख रहा हूँ उसको वो आकर के कंफर्म कर सकते हैं। गलत अफवाह फैलाई जा रही है।
चलिए, धन्यवाद सर। अ, क्या नाम है सर आपका?
अजय सिंह।
ये जो पूरा प्रकरण हुआ है इसके बारे में बताएंगे कुछ?
इस प्रकरण में जिस दिन ताला खुला था राम जन्मभूमि का, ये माननीय जनपद न्यायाधीश महोदय का ये अदालत है। यहाँ पर हनुमान जी जो है स्वयं बंदर के रूप में आकर के संपूर्ण दिन इस ध्वज को पकड़े हुए बैठे थे और जैसे ही जजमेंट हुआ है वैसे झंडे को हिला करके चले गए। ये हनुमान जो कुछ हो रहा है अयोध्या में, ये सब हनुमान जी की कृपा है। और जो कार सेवा हुआ था, उस कार सेवा में कम से कम दस लाख लोग अयोध्या में आए थे, संपूर्ण भारत के लोग। ना उनको रहने की दिक्कत थी, ना उनको खाने की दिक्कत थी, किसी प्रकार को उनको दिक्कत नहीं थी। भोजन की ज़रूरत होती थी, चार छः घर से जो है पूड़ी सब्जी ये सब बनवा करके उनको भोजन करवा दिया जाता था। और ये ताला, ये जन्मभूमि जो है, ये गिरा कैसे?
जिस दिन जन्मभूमि गिरा है उसके एक दिन पहले जन्मभूमि के सामने मंच लगा हुआ था, संपूर्ण भारत के लोग इकट्ठा थे और वहाँ पर यह घोषणा हुआ कि कल सुबह आप लोग सरजू जी में स्नान करके और आएंगे, एक अजूरी बालू ला करके यहाँ गिराएंगे। उस समय जनता जो है, जो भीड़ इकट्ठा थी वो जो है कंट्रोल के बाहर हो गई। दूसरे दिन जो है वहाँ भी हनुमान जी की कृपा है, हनुमान जी बंदर के रूप में आ रहे हैं, खंभे को हिला रहे हैं और उस खंभे से बिजली गायब हो जा रही है। एक बस जो है, एक व्यक्ति चलाता हुआ जितने बैरियर हैं उनको तोड़ते हुए, देखिए हनुमान जी आ गए, उनको, उनको तोड़ते हुए वहां चला गया। उसके बाद वहां की भीड़ गुंबद पर चढ़ने लगा और, और जय श्री राम करते हुए जि-, जितने गुंबद है उसको तोड़ दिया गया। और आप ये समझिए चार पाँच घंटे के अंदर, चार पाँच घंटे के अंदर इतनी बड़ी बाबरी मस्जिद, वो बाबरी मस्जिद गायब हो गया, उसका एक ईटा भी मौके पर नहीं रह गया। यह अयोध्या की स्थिति है और सब उसको प्रसाद स्वरूप यहाँ से उठा ले गए। तो ये सब ईंटों को, और हनुमान जी के कृपा से जो है लाइट भी गायब हो गई और बस भी बैरियर भी तोड़ते हुए चले गए।
वो ईंटों को।
आज भी आप ले लीजिए, आज माननीय प्रधानमंत्री जी जो है मुख्य यजमान थे, जानते ही होंगे आप, मुख्य यजमान थे, लेकिन हनुमान जी की कृपा नहीं थी, मुख्य यजमान कोई दूसरा बन गया है, जैसा समाचार पत्रों में सुनाई पड़ रहा है। तो सब प्रभु की कृपा। यहाँ पर भगवान राम जब गुप्तार घाट जाने लगे, गुप्त होने लगे, उन्होंने किया क्या? उन्होंने हनुमान जी को यहाँ पर प्रहरी, यहाँ के कोतवाल हनुमान जी हैं और पूरी व्यवस्था हनुमान जी दे-, देखते हैं। यहाँ पर बम विस्फोट हुआ, ब-, विस्फोट करने का कोशिश किया गया, बम भी विस्फोट हुआ और हनुमान जी के रहते हुए, हनुमान जी के देख रेख में है, अयोध्या में कोई अप्रिय घटना नहीं हो सकती है। और
अच्छा, फिर आपने कहा यजमान चेंज हो गए, लेकिन अब जो हाई कोर्ट में, इलाहाबाद हाई कोर्ट में जो जनहित याचिका दायर की गई है, उसमें यही कहा गया है कि जो प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम है वो प्रधानमंत्री narendra modi और Yogi आदित्यनाथ द्वारा नहीं किया जाना चाहिए, वो असंवैधानिक है।
देखिए ऐसा है, प्राण प्रतिष्ठा किसके द्वारा करना चाहिए, समझ है ना? क्या आप प्राण प्रतिष्ठा नहीं कर सकते हैं? कोई भी व्यक्ति कर सकता है। प्राण प्रतिष्ठा के लिए पूजा पाठ और जो होता है, वो पूजा पाठ के तहत हिंदू धर्म शास्त्रों के अनुसार प्राण प्रतिष्ठा होना चाहिए। प्राण प्रतिष्ठा के लिए कोई ऐसी रोक नहीं कि वो नहीं कर सकते, वो नहीं करना कर सकते हैं। तो हमको आशा ये है कि प्राण प्रतिष्ठा होगा और न्यायालय भी यही चाहती है।
यही चाहती है।
और जो कुछ, जो कुछ हो रहा है वो सब अब आप देखिए, जो सुप्रीम कोर्ट में आदेश हो रहा है उस समय भी ये, ये, ये ज-, ज-, जस्टिस महोदय ने किताब में लिखा है कि सब प्रभु के कृपा से हो रहा है।
आपका क्या नाम है?
तो यहाँ सब प्रभु की कृपा भी है। आप लोग भी आराम से रहिए, राम का नाम लीजिए, जय श्री राम करिए।
क्या नाम है आपका?
हिमांशु तिवारी, मलिकपुर डाभा सिमर, फैजाबाद से ही।
कहाँ से हैं आप? क्या कहेंगे आप अयोध्या नगरी को देखकर?
अयोध्या नगरी हर तरह से बदल चुकी है, जैसा कि हम लोग देख रहे हैं, हर तरफ परिवर्तन है। और क्या बताएं, हमारी राम मंदिर बन रही है और हम क्या बता सकते हैं।
आपका क्या नाम है?
मेरा नाम कृष्णा है, महाराष्ट्र से हूँ।
कहाँ से आप? महाराष्ट्र से इतनी दूर से, क्या कहेंगे आप अयोध्या नगरी को?
बहुत बढ़िया है एकदम, बहुत अच्छा चल रहा है, बहुत मस्त है एकदम। बहुत मुझे यहाँ आके बहुत अच्छा लगा, स्वर्ग लगा मुझे यहाँ आके।
महाराष्ट्र से आते हैं, महाराष्ट्र के एनसीपी के एक नेता हैं, उन्होंने कहा था भगवान श्री राम तो मांसाहारी थे, आप क्या कहेंगे?
अब वो कुछ भी कहेंगे, हम उसके बारे में तो कुछ बोलेंगे नहीं क्या, वो जो कहना है उन्हें कहने दो, उनका जो वो है वो कुछ भी कहते रहेंगे। वो जितेंद्र आव्हाड जी ने कहा था कि भगवान श्री राम मांसाहारी है, उन्हें सही रामायण पढ़ने की ज़रूरत है। उन्होंने सही तरह से रामायण पढ़ा नहीं है पूरी तरीके से। मुझे तो लगता नहीं है कि वो हिंदू है करके, मुझे लगता है वो सनातनी नहीं है, कोई होंगे भी तो हिंदू होकर भी हिंदू का विरोध करना ये सबसे बड़ी बुरी बात है।
अच्छा, आप महाराष्ट्र से आते हैं, बाल ठाकरे साहब जी का कितना बड़ा योगदान था ये ढांचा गिराने में, विवा-, विवादित ढांचा था उसको गिराने में, लेकिन उन्हीं के पुत्र अब राम मंदिर को लेकर इतना उखड़े उखड़े से क्यों रहते हैं?
अब वो जिसके उसके धार्मिक विचारधारा है, जो जो अपनी विचारधारा जो दिल से निकलता है वही उसकी विचारधारा है। अब हम तो कुछ कह नहीं सकते।
आपका क्या नाम है?
हमारे राम जी पांडे गोंडा से।
कहाँ से आप? कितना अंतर देखते हैं आप अयोध्या?
अंतर तो बहुत हो गया, विकास बहुत हो रहा है और उसके बावजूद बात ये आती है कि आमंत्रित करना, आमंत्रित करना, अब आमंत्रित तो सबको श्रद्धा से होती है और जब श्रद्धा उनके प्रति है तभी आमंत्रित किया गया और उनको इस रूप में उनको आना चाहिए।